Hello students, how are you all? Hope you are very fine. के स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, हम लोग मैथ्स में रिवीजन कर रहे हैं, है ना, ऑल चैप्टर्स का। सो, आज हम चैप्टर ट्वेल्व का रिवीजन स्टार्ट करेंगे। इस चैप्टर में हमें बच्चों सबसे पहले लाइंस के बारे में जानना है, फिर हम डिफरेंट टाइप के शेप्स के बारे में जानेंगे, देन हम क्लोज फिगर ओपन फिगर के बारे में जानेंगे। सो, चलिए हम चैप्टर स्टार्ट करते हैं। इसमें है बच्चों सबसे पहले दिया हुआ है, देखिए यहाँ पे कुछ शेप्स दिए हुए हैं। How many sides how many corners, आपको बताने हैं कितने साइड्स कितने कॉर्नर्स होंगे। आपको शेप का नाम पहचानना है और यहाँ पर लिखना है, फिर उसके साइड्स और कॉर्नर्स बताने हैं, ठीक है। फिर सेकंड नंबर में है draw line to make the rectangular into two squares into two triangles. आपको ये रेक्टेंगल दिया हुआ है, इसमें से आपको टू स्क्वायर्स बनाने हैं और इस रेक्टेंगल के फिगर में से टू ट्रायंगल्स के फिगर बनाने हैं। Okay, number third, name the solid shapes each of the following object shows. यहाँ जो आप लोग को ऑब्जेक्ट दिए हुए हैं इससे आप लोग को शेप क्या नेम बताना है कि कौन सा शेप है ये। ओके, नेक्स्ट है बच्चों straight line and curve lines, types of straight lines के बारे में जानना है। सबसे पहले आते हैं स्ट्रेट लाइंस के बारे में। तो स्ट्रेट लाइंस मतलब सीधी रेखा है ना, स्ट्रेट लाइन में सीधी रेखा जो कॉपी पर हम स्केल की हेल्प से ड्रॉ करते हैं। और कर्व लाइन कैसी होती है बच्चों, देखो इस टाइप को हम कर्व लाइन कहते हैं। ये हम लोगों से उस टाइम भी ड्रॉ होती है जब हम विदाउट स्केल की हेल्प से बनाते हैं, है ना। तो लाइन हमारी तिरछी हो जाती है ना, तो ये हुआ हमारा हमारी कर्व लाइन। देखिए इसका एग्जाम्पल है, दो बच्चियाँ, दो टू गर्ल्स हैं यहाँ पर, और ये दोनों एक रोप को एक दूसरे के सिधाई में लेकर खड़ी हैं स्ट्रेट करके, तो ये हुई ना हमारी स्ट्रेट लाइन। और वहीं ये तीनों गर्ल्स स्किपिंग का गेम खेल रही हैं। इसमें जब स्किपिंग का जो रोप है वो हमारा ऊपर नीचे होता है, तो देखो ये कर्व शेप शेप में हुआ ना, ये इसी को हम लोग कहते हैं कर्व्ड शेप। अब है टाइप्स ऑफ स्ट्रेट लाइंस की स्ट्रेट लाइन कितने टाइप्स के हो सकते हैं। सो, सबसे पहले आता है हमारा हॉरिजॉन्टल लाइन, इसे हम स्लीपिंग लाइन भी कहते हैं, मतलब लेटी हुई रेखा, सोई हुई रेखा, जिस रेखा को हम लोग इस शेप में ड्रॉ करते हैं। और horizontal line is that which goes straight across. Scale के हेल्प से जो एकदम सीधी रेखा खींची जाती है उसे हम हॉरिजेंटल लाइन कहते हैं। अब आते हैं हम वर्टिकल लाइन की तरफ। ये होती है वर्टिकल लाइन, इसे हम लोग कहते हैं स्टैंडिंग लाइन। देखिए आपकी कॉपी में, हिंदी की कॉपी में जो इस तरह की लेखा रेखा रहती है ना, जहाँ पे एरो है, इसे हम कहते हैं स्टैंडिंग लाइन और इस वाली लाइन को हम कहते हैं हॉरिजेंटल लाइन, है ना। And now the third one is slanting line, means ऐसी हल्की सी तिरछी रेखा। A slanting line goes straight as the slope of a hill. इस तरह की रेखा को हम लोग कहते हैं slanting line. Slanting line means तिरछी रेखा, वर्टिकल लाइन मीन्स खड़ी रेखा एंड हॉरिजेंटल लाइन मीन्स लेटी हुई रेखा। सो बच्चों इसका वर्कशीट ये है, आपको horizontal line same to same draw करना है, vertical line and slanting line. Okay बच्चों, ओके बाय बाय।